मुझे बताइए, NupurSharma का मामला एक तरफ, लेकिन दो लोगों की हत्याओं को तो सबने कहा गलत हुआ, आपने भी बारंबार कहा, हमारे सामने भी कहा, लेकिन उसके बाद ये कौन लोग हैं जिनको आज भी शर्म नहीं, वही वही नारे सरतन से जुदा के, वही धमकी भरी चिट्ठियां, और आज भी खुले आम आ, उस बात के उस कोई कोई शर्मिंदा नहीं है उस बात पर, खुले आम जलसों में वही नारे रिपीट किए जा रहे हैं।
देखिए, मैंने पहले भी कहा और फिर दोबारा से कहता हूं कि जिस तरह की ये उदयपुर की घटना हुई या अमरावती की घटना हुई, उसके बाद एक एक नशेड़ी ने एक बकवास की जो अजमेर का जिसको खादिम कहा जा रहा है, सलमान चिश्ती, उसको भी पुलिस ने अरेस्ट कर लिया।
सलमान चिश्ती,
उसके बाद अभी मुझे पता चला है कि नासिक में भी एक सूफी की हत्या कर दी गई, उनके सर में गोली मार दी। ये तमाम वाकयात एक सब बड़ा सवालिया निशान लगाते हैं। इसकी हम मजम्मत तो करते हैं, हम ये भी कहते हैं कि इसके खिलाफ कानून अपना काम करे और सिलेक्टिव होकर काम ना करे, बाकायदा काम करे।
ठीक है।
लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये हालात पैदा क्यों हुए? इस हालात को पैदा करने में वो तमाम लोग जो इसके जिम्मेदार हैं उनको भी आखिर कटघरे में खड़ा किया जाना चाहिए।
महाराज जी, आज सवाल यह है कि देश में जो हो रहा है ये सब, पहली बात तो यह कि एक एक व्यक्ति के एक बयान से देश के अंदर इतना बड़ा बवाल हो जाएगा। कौन सोच सकता था हमारे यहां पर कि कोई व्यक्ति टीवी पर आकर चाहे गलत बयानी भी कर देगा, उसके सिले में दो लोगों का गला काट दिया जाएगा। कभी हमने ऐसा हिंदुस्तान में होते नहीं देखा। ये सब पाकिस्तान में होता है, ये सब और अरब मुल्कों में होता है, हमारे यहां ऐसा होगा ये कौन सोच सकता था?
मैं सबसे पहले एक बात पूछना चाहता हूं, वो कौन सा ज्ञान है जो ज्ञान लेकर हम निकल पड़ते हैं किसी के एक बयान पर? देखो, एक जिसने बयान दिया, जिसने अपमान किया, उसका सर कलम करे बात वो तुम्हारे मतलब की होगी, लेकिन उसका कोई समर्थन भी कर दे, क्योंकि वो मिडिल क्लास है, क्योंकि उसके पास कोई सुविधा नहीं है, क्योंकि उसके पास में कोई संसाधन नहीं है, आप गए और जाकर उसको मारा है। तो ये जो ज्ञान मिलता है हमको, ये ज्ञान कहां से मिलता है? मैं ये कहता हूं, हमेशा से प्रश्न कई जगह पे टीवी चैनलों पर हो रहा है मदर से। मैं कहता हूं आपसे एक क्वेश्चन है मेरा कलीम साहब से, आप ये बताएं कि मुस्लिम धर्म है कि मजहब है? सिर्फ इसको बताएं, फिर मैं सिर्फ इसका आंसर दे दें, धर्म है कि मजहब है। इसके बाद मैं अपनी बात आगे रखूंगा और मुझसे ही जारी रखें प्लीज।
जी।
लेकिन आप मुझे बता दें कि धर्म और मजहब में फर्क क्या है, मैं बता दूंगा आपको।
मैं मैं सिर्फ आप देखो, मैं अपने धर्म की बात बता दूंगा और इसीलिए आप धर्म
आपके हिसाब से आप इस्लाम को क्या कहते क्या हैं? इस्लाम को
इस्लाम इस्लाम एक मजहब है और उसके एक अपने कानून है, एक ज़ाब्ता हयात है, उसके अंडर में जो भी प्रैक्टिस करता है वो मुसलमान कहलाता है।
कहेंगे कि मजहब कहेंगे? मजहब है
ठीक,
तो देखिए, मैं आपको बताता हूं सौरभ जी, मजहब जो है वो व्यक्ति के द्वारा चलाया जाता है और धर्म परमात्मा के द्वारा चलाया जाता है, इसमें कोई दो राय नहीं। इसीलिए मैंने इनसे कहलवाया कि आप हमें ये बताइए धर्म है कि मजहब है। इन्होंने स्पष्ट कर दिया कि ये मजहब है। तो मजहब है तो व्यक्ति के द्वारा निर्मित है और व्यक्ति के द्वारा एक पंथ है जो चलाया जा रहा है, उसमें जो लिख दिया गया वो है। मैं आपको धर्म बताता हूं किसको कहते हैं। मनसा वाचा कर्मणा, जिसकी एक कंडीशन हो, वही सोचे, वही बोले और वही करे।
यह है धर्म, धार्यति धर्म। हमारे यहाँ गुरुकुलम होते हैं, जैसे इनके यहाँ मदरसे होते हैं, हमारे यहाँ गुरुकुलम होते हैं। और हमारे यहाँ गुरुकुलम में जो भगवान श्री राम ने हमें सिखाया है, गुरुगृह पढ़न गए रघुराई, अल्पकाल विद्या सब पाई। गुरुगृह पढ़न गए रघुराई, अल्पकाल विद्या सब पाई, और वेद पुराण सुनई मन लाई, आप कहीं अनुजय समझाई, प्रात काल उठ के रघुनाथा, मात पिता गुरु नावही माथा, आयस मांगे करही पुर काजा, देख देख ये हरसई राजा। ये है गुरुकुलम की शिक्षा।
मूल सवाल यह था कि क्या कोई भी धर्म जो है किसी व्यक्ति के बयान पर या किसी भी किसी भी किसी भी कारणवश किसी की किसी प्राणी का इंसान की हत्या करने की अनुमति दे सकता है?
बिल्कुल भी नहीं दे सकता। और जो ऐसा कहता हो या कहीं से भी ऐसी एजुकेशन मिलती हो या कोई भी धर्म यह कहता हो कि किसी का बयान, क्योंकि धर्म का मतलब होता है दया। सबसे बड़ा जो धर्म का पार्ट है वो है दया। अगर किसी से गलती हुई तो हमें उसे पहले समझना चाहिए कि ये गलती इसने की है तो वो क्षमा मांगे, नहीं भी मांगे तो हमें क्षमा करना आना चाहिए, क्योंकि क्षमा से बड़ा धर्म कोई नहीं है।
हम्म
पर हित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई। जो दूसरों को दुख दे उससे बड़ा अधर्म कोई नहीं है। आपने तो सर ही काट दिए सर,
हम्म
देखिए
सर ही काट दिए।
अच्छा।
इस।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।